आप ये सोच लीजिए हम Layout खोल चुके हैं इस वाली लाइन के रन होते ही। प्रोग्राम कहाँ से रन होना शुरू होगा? जब हमारा एप्लीकेशन रन होगा तो वो पैकेज से शुरू होगा, इंपोर्ट आएगा, पब्लिक क्लास आएगा और वो यहाँ तक प्ले हो जाएगा। उसके बाद जैसे जैसे ये सबमिट ऑर्डर और ये वॉइड डिस्प्ले कब, ये ऐप खुलते ही हमारा रन नहीं होगा। ये कब रन होगा? जब हमारे ऑर्डर बटन पे, जो हमारा एप्लीकेशन में जो ऑर्डर बटन है, जब इस पर क्लिक होगा तब क्लिक होते कौन सा हमारा फंक्शन एकदम से एक्टिवेट होगा, सबमिट ऑर्डर। ये वाली लाइन रन होगी और उसके बाद ये वाली लाइन रन होगी। तो जैसी लाइन रन होगी तो वो कहाँ पे है? आर में है, रिसोर्स में। उसकी आईडी क्या है? Dot ID dot quantity text view. Quantity text view कौन सा था? जो हमारी ये वन ज़ीरो वाली वो थी, इसको हमें डिस्प्ले करवाना है। अब हमने यहाँ पे, आपने देखा था यहाँ पे हमने एक ऑब्जेक्ट का नेम ऑलरेडी स्पेसिफाई डिक्लेयर कर दिया था क्वांटिटी टेक्स्ट व्यू, उसी उसको अब जो आईडी थी इसकी क्वांटिटी टेक्स्ट व्यू की, ये किस में स्टोर हो गया है? क्वांटिटी टेक्स्ट व्यू में, राइट। आपको पता है क्वांटिटी असाइन कैसे होती है? राइट टू लेफ्ट, क्योंकि यहाँ पे हमने क्वांटिटी टेक्स्ट व्यू लिया है तो ये इसकी आईडी इस वक्त इसमें क्या था? ज़ीरो। तो ज़ीरो में क्या ज़ीरो था यहाँ पे, तो ज़ीरो किसके अंदर चला गया है? क्वांटिटी टेक्स्ट व्यू के अंदर। अब quantity text view dot set text, set text एक फंक्शन होता है जो हम एंड्रॉयड में यूज़ करते हैं। किस लिए? एक मान लीजिए हमने कोई वैल्यू दी तो सेट टेक्स्ट, जैसे नेम सजेस्ट कर रहा है कि हमने उसे सेट कर दिया कि जो नई क्वांटिटी है उसकी जगह पे, उसकी जगह पे सेट टेक्स्ट, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग वैल्यू है उसकी जगह पे हमें नई वैल्यू सेट करनी है। तो हम क्या लिखेंगे? Dot set text. Dot set text लिया, ब्रैकेट लिए, उसमें थोड़ी सी स्पेस दी, क्यों? ताकि उसे पता लगे कि क्या है। प्लस नंबर्स, नंबर्स क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे ये क्या दिया था? इंट नंबर्स। जैसे ही हमने ये नंबर्स दिया, ये कहाँ पे गया? ये नंबर्स हमने यहाँ पे दिए थे, तो हम कहाँ पे जाएंगे? जैसे ही ये रन होगा, ये कहाँ पे गया? डिस्प्ले यहाँ पे आया। तो डिस्प्ले में कौन सा, जैसे ये नंबर सेट टेक्स्ट हुआ, यहाँ पे नंबर्स हैं, यहाँ पे भी वही नंबर है। नंबर हमने ऑलरेडी पैरामीटर क्या दे रखा है? वन। तो डिस्प्ले का नंबर वन यहाँ एंड में चला गया, वन यहाँ पे आया। हमने पहले ढूंढ ली क्वांटिटी टेक्स्ट व्यू और उसमें जब सेट टेक्स्ट करा तो ऑलरेडी जो ऊपर हमारा नंबर वन पैरामीटर दिया हुआ है, ये वाला, ये ऑलरेडी हमारा यहाँ कहाँ है? नंबर वन में, यहाँ नंबर्स में पड़ा हुआ है। तो सेट टेक्स्ट क्या हो गया? जो हमारा टेक्स्ट पहले ज़ीरो था उसे हमने सेट कर दिया वन पे।
तो इसीलिए जब हमने इसे एकदम से क्लिक करा अपने एप्लीकेशन को तो वो ज़ीरो से वन क्या क्यों हो गया? क्योंकि हमने उसे क्या कर दिया था, सेट टेक्स्ट कर दिया था फ्रॉम ज़ीरो टू वन। तो हमारी कितनी चीज़ें आपने देखा, एक ऑर्डर बटन क्लिक होने से हमारी, अब आपने देखा ज़ीरो यहाँ था क्योंकि मैंने यहाँ पे स्पेस ज़्यादा दे दी इसलिए ये ज़्यादा वो स्पेस ले रहा है, मुझे इतनी स्पेस नहीं देनी, बस एक उसकी हम दे देते हैं। तो जब हम इसे दोबारा इसे बंद करके अब हम दोबारा रन करते हैं तो आप देखेंगे जैसे ज़ीरो से वन होगा इसमें ज़्यादा स्पेस नहीं आएगी। ओके, ये वन आ गई। यहाँ पे जो यहाँ पे मैंने स्पेस दी है, ये स्पेस कहाँ आई? जब जैसी ये क्वांटिटी वन हुई यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस आई इसके इनिशियल जगह पे, वो स्पेस यहाँ पे जितनी स्पेस आप देंगे उतनी यहाँ पे जगह आगे बढ़ता रहेगा ये वन। तो ये नंबर इसलिए डिस्प्ले हुआ क्योंकि हमने डिस्प्ले एक फंक्शन बना रखा था जिस पे हमने वन ऑलरेडी दे रखा था, वन नंबर में गया, यहाँ नंबर सेट करा हमने, कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे इस वक्त एक और भी चीज़ है, हम यहाँ पे इसमें अगर एंड्रॉयड में हमें कोई कमेंट लिखना है जिससे हमें याद रहे कि यहाँ पे हमने क्या करा था, तो हम उसे ऐसे भी कमेंट कैसे लिखते हैं, ऐसे। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ finding, finding the quantity initial value, right. तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, क्या फाइंड करा, इनिशियल वैल्यू, और यहाँ पे हमने इसे कॉपी पेस्ट कर लिया। यहाँ पे हाँ, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, setting new value to the quantity text view. Okay, अब ये अगर मैं यहाँ पे डिस्प्ले में नंबर फाइव दे दूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नंबर फाइव दे दिया मैंने, मान लीजिए। अब मैं इसे दोबारा रन करूँ तो यहाँ पे आप वन की जगह क्या दिखाएगा, फाइव। क्यों? क्योंकि मैंने क्या पास करा, नंबर फाइव। ओके, तो जैसे मैंने ऑर्डर पे क्लिक करा, अभी क्या दिखाया इसने, वन की जगह फाइव। तो ये डिपेंड करता है आप क्या वैल्यू दे रहे हैं और कैसे दे रहे हैं। ओके, इसके अलग-अलग तरीके हो सकते हैं इम्प्लीमेंटेशन के। तो ये कमेंट्स भी बहुत ज़रूरी होते हैं। कमेंट्स इसलिए ज़रूरी होते हैं, कई बार हमें नहीं पता याद रहता कि हमने यहाँ पे क्या किया था, तो वो याद रखने के लिए भी हम क्या कर देते हैं, कमेंट्स दे देते हैं ताकि हमें पता रहे। जैसे मैं एक यहाँ पे भी कमेंट दे सकता हूँ ये बताने के लिए मैंने क्लोज कर दिया। When we click order button, okay, तो ये कब रन होगा? When we click order button. Order button button होते ही सबमिट ऑर्डर पे आएगा, सबमिट ऑर्डर से डिस्प्ले पे जाएगा, डिस्प्ले में जो इसकी वैल्यू है वो सेट होगी, सेट होके ही यहाँ ऊपर दोबारा डिस्प्ले में जाएगा और ये दिखाएगा क्या, वन, जो इसकी हमने वैल्यू दे रखी है। तो हमने क्या देख लिया कि हमने यहाँ पे मेन जावा में क्या करा था, सबसे पहले एक मेथड क्या करा, डिफाइन करा और उसे कॉल करा। यहाँ पे सबमिट ऑर्डर नाम का क्या था, एक हमारा मेथड था जिसे हमने डिफाइन करा यहाँ पे और फिर उसे कॉल कर लिया यहाँ पे और फिर ये डिस्प्ले करवा दिया। कैसे हमने व्यू से, ये व्यू जो इंपोर्ट किया था हमने यहाँ पे, व्यू देखिए एंड्रॉयड, तो इसका क्या काम होता है, सिर्फ दिखाना। तो हमने इस वाले उसको अप्लाई करके क्या दिखाया, व्यू करा। इसका काम क्या होता है, व्यू। कोई भी चीज़ अगर हमें व्यू करवानी होती है हमें एंड्रॉयड में तो क्या यूज़ करते हैं, व्यू। और यहाँ पे ज़रूरी नहीं है हमें व्यू के, जो व्यू मेन होता है वो ये होता है स्टार्टिंग वाला, कैपिटल वी से स्टार्ट। अगर हम इसको सिंपल we से भी लिख देंगे सेकंड वाले की, इतनी कोई ज़रूरत नहीं होती, हमें सिर्फ एक इंटीजर चाहिए। कोई भी इंटीजर हम यहाँ, कुछ भी हम यहाँ पे स्ट्रिंग ले सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे व्यू इसलिए लिखते हैं क्योंकि हमें व्यू ही एक व्यू करवाना है, तो हमें ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब किस पे बढ़ते हैं, अब हमें आज क्या नया करना है, अब हमें ये ऐड करना है, क्या, जो हमें एक ये Layout ऐड करना है जो जिसमें क्या क्या है हम यहाँ पे देख सकते हैं। हम अब हमें दो, पहले हमारी क्वांटिटी और इसकी जो वैल्यू थी वो तो हमने ऑलरेडी कर रखी थी। अब हमें क्या करना है, प्राइस एक उसकी वैल्यू और इसके बीच में कितना डिस्टेंस होना चाहिए, सिक्सटीन डी पी का। तो अब हमें क्या करना है, एक टेक्स्ट व्यू और ऐड करना है प्राइस के लिए, ठीक है। और किस में करना है, Layout में, जिसमें हमें उसकी क्या वैल्यू असाइन करनी है, क्या आईडी क्या असाइन करनी है, प्राइस टेक्स्ट व्यू। किस लिए, ताकि हम उसका प्राइस को डिस्प्ले कर सकें, राइट। तो सबसे पहले हम किस पे वर्क करेंगे, Layout पे। Layout में हमें क्या करना है, प्राइस ऐड करना है और उसकी जो वैल्यू है उसको। तो हम सबसे पहले एंड्रॉयड स्टूडियो के Layout वाले फाइल में चले गए। तो आप ये देख सकते हैं, जैसे आप पॉइंटर पे देख सकते हैं क्वांटिटी। तो एक इसमें ये चीज़ होती है कि हमारे पास क्योंकि क्वांटिटी ऑलरेडी यहाँ पे है और यहाँ पे हमने टेक्स्ट ऑल कैप्स कर रखा है ताकि ये ऑलरेडी पूरी कैप्स में आ जाए, हमें इंडिविजुअली इसे टेक्स्ट को अपर केस लेटर में ना करना पड़े, राइट। तो अब हमें ये दो की जगह दो और चाहिए हैं, और ये क्योंकि सेम ही उस प्रॉपर्टीज़ चाहिए हमें, तो हम मैं इस टेक्स्ट व्यू को कॉपी कर सकता हूँ दोनों को, राइट। दोनों को कॉपी करना है और स्टार्टिंग से लेके एंड तक, जहाँ पे क्लोजिंग हो रहा है, क्लोजिंग टैग वहाँ तक कॉपी करना है, वरना इसमें एरर आ जाएगी, राइट। और मैं यहाँ पे इसे पेस्ट कर दिया। तो अब हमारे पास क्या आ गई है, एक स्टार्टिंग की क्वांटिटी एक्स्ट्रा आ गई और ये। अब हमें इसे क्वांटिटी को रीनेम करना है, लेकिन ये टेक्स्ट व्यू सब मर्ज हुए हुए खुद सेम दिख रहे हैं, तो इसलिए हम इसे क्या करेंगे, जैसे ही मैं Layout में यहाँ पे डिज़ाइन में क्वांटिटी के ऊपर क्लिक करूँगा तो मुझे दिख रहा है कि ये कौन सा टेक्स्ट व्यू कौन सा है, यहाँ ये वाला, ये हाईलाइट हो गया देखिए। और जैसे ही मैं इसकी वैल्यू वाले को क्लिक करूँगा तो ये भी हाईलाइट हो गया। इससे हमें कंफ्यूजन नहीं होगा कि कौन सा टेक्स्ट व्यू हमें चाहिए है।